मांडर उप्चुनाव में सोसय आश्रम में राज्य के प्रथम मुख्य मंत्री बाबुलाल मरांडी ने किया सभा को संबोधित शुकरवार को मान्डर प्रखन के सोसई आश्रम में मान्डर विदान सभा में भाज़पा के प्रत्याशी गंगोतरी कुझूर के पक्ष में जारकन के प्रत्थम मुख्यमंत्री बाबुलाल मरांडी ने जन सभा को संबोधित किया इस दोरान उन्होंने कहा कि राज्य में हेमन की सरकार लूटने में लगी है अपने परिवार और उनके प्रतिनीधियों के नाम यहां का खनीज का लीज लेकर लूट रहे हैं साथ प्रदेश में कानून का राज नहीं है थाई साल सरकार में रहने के बावजूद हेमन सुरेन ने प्रदेश के गरीबों के लिए कुछ नहीं किया वहीं जैसवाल ने कहा कि सबके साथ सबका विकास के नाम पर चुनाव लड़ा जा रहा है गंगोतरी कुजूर रगुवर सरकार में रहते हुए विधानसभा छेतर में कई बड़े कारे किये है मुझे उम्मीद है कि इस बार जनता गंगोतरी कुजूर को फिर से विधायक बनाएगी यहां की जनता